Hello everyone, welcome to Magnet Brains, myself Prateek Kand और मैं स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी education, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो class 11th का एक बहुत जबरदस्त chapter work energy and power, उसका भी एक बहुत जबरदस्त टॉपिक कोलिजन। ठीक है, कोलिजन हमारा खत्म हो चुका था, आपको मैंने बेसिक कोलिजन का पूरा बता दिया था, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन की कहानी भी बता चुका हूं। जो बच्चे सीधे इसके ऊपर आ रहे हैं उनको मेरा रिकमेंडेशन है कि बेटा जरा उसको एक बार देख करके आ जाओ। लेकिन सर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पढ़ाने का स्टाइल ही ऐसा है कि जब मैं टॉपिक उठाता हूं तो हल्का सा रिवीजन आपको मैं दे ही देता हूं। ठीक है, यहां पर भी देके रखा हुआ है। तो अब कोलिजन का सबसे important पार्ट, मतलब कोलिजन के जो दो ही important पार्ट्स है वो क्या है, Elastic एंड Inelastic Collision. और आज यहां पे क्या लिखा हुआ है, Elastic एंड Inelastic Collisions. तो बस ये तुम्हारा एकदम अंतिम टॉपिक हो जाएगा कोलिजन का। ठीक है, चले ओके डन, बिना समय लगाए तुरंत से पहले स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा था कि हम पहले कर चुके थे Elastic Collision के अंदर का डेरिवेशन, अब उसी का आपको हल्का सा मैं ग्लिम्स दे देता हूं यहां पे कि पिछले क्लास में हमने क्या डेरिवेशन किया था। उसके लिए आपको जरा सा एक बार रिवाइज करना पड़ता है कि what do we actually mean by coefficient of restitution. अब जरा गौर करिएगा अच्छे से, तुरंत से पहले फटाफट काम करेंगे। देखो बेटा, पहली वाली बॉडी इनिशियली यहां भाग रही थी with a velocity of u1, उसके बाद दूसरी वाली बॉडी, दूसरी वाली बॉडी जिसका मास था m2, वो यहां भाग रही थी with a velocity of u2। अगर ऐसा होता है कि पहली वाली बॉडी की वेलोसिटी दूसरी वाली बॉडी की वेलोसिटी से अगर ज्यादा होती है तो यहां पे टक्कर तो होना लाजमी है। तो ये रही पहली वाली बॉडी और ये रही दूसरी वाली बॉडी, टक्कर तो हो गई। और टक्कर होने के बाद क्या होगा, जिसका मास m1 है अब उसकी वेलोसिटी यहां पे कितनी हो जाएगी, v1 के बाद v1 के बराबर। टक्कर होने के बाद वेलोसिटी चेंज हो जाती है ना, ठीक है, तो ये होगी फाइनल वेलोसिटी। और दूसरी वाली बॉडी है <clears throat> जिसका मास था m2 के बराबर, अब इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v2 के बराबर। ठीक है, जब टक्कर होगी ना तो पहली वाली बॉडी अपनी Energy ट्रांसफर कर रही है दूसरी वाली बॉडी को, तो अब इसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी और जिसका Energy का लॉस हुआ है उसकी वेलोसिटी जो है वो कम हो जाएगी। ठीक है, तो यहां पे there was something called as coefficient of restitution या कोएफिशिएंट ऑफ रेजिलियंस, इसको ई से रिप्रेजेंट किया गया था, and that was relative velocity of separation. Separation यहां पे हो रहा था, अप्रोच यहां पे दोनों बॉडीज अप्रोच कर रही हैं, यहां पर दोनों बॉडीज सेपरेट हो रही हैं, तो यहां पे हो गया था v2 minus v1, क्या हो गया था <clears throat> v2 minus v1 upon upon में क्या था, रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, मतलब u1 minus u2, u1 minus u2, it's as simple as that. So this was nothing but coefficient of restitution या फिर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिलियंस। ठीक है, अब यहां पे मैंने आपको बाकायदा प्रूव करके बताया हुआ है कि Elastic Collision के लिए होता क्या है। फॉर Elastic Collision किसके लिए बेटा, एक एक शब्द बहुत important है, दस सोर्सेस से पढ़ने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको आपको लेक्चर की जो लेंथ है ना वो जरा सी लंबी लग सकती है, बट because वो इसलिए हो रहा है because हम बहुत ज्यादा डीप में चले आते हैं, ठीक है। और वो जरूरी भी है यार, अदरवाइज क्या होगा कि आपको आधा अधूरा ज्ञान मिलेगा हर जगह से, तुम्हारे किसी काम का नहीं रहेगा, समय गया वो अलग, ठीक है। तो यहां जरा गौर करो, फॉर Elastic Collision हम प्रूव कर चुके थे कि ई की वैल्यू होती है वन। क्या होती है? ई की वैल्यू होती है वन। बेटा अगर ई की वैल्यू वन हो गई ना, इसका मतलब क्या होगा पता है? इसको वहां उचका दो तो ये क्या हो जाएगा, U one minus U two is equal to V two minus V one. चमका, क्या बोलते हो, पक्का डन। तो एक ये वाली कहानी थी जो हम पहले ही फिगर आउट कर चुके थे, इसको भाई साहब नोट कर लेना, ठीक है। अगर नोटेड पहले से है तो बहुत जबरदस्त, अगर नहीं है तो कर लो। Three two one ready go done. चले अब यहां पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है यहां पे, elastic key points of elastic collision in one dimension, ठीक है। सबसे बड़े की पॉइंट यहां पे क्या थे कि मोमेंटम कंजर्व्ड रहेगा, दूसरा काइनेटिक Energy कंजर्व्ड रहेगी। तो देखो भाई साहब, पहले वाले केस में यहां पे क्या करके रखा है, यहां पर मोमेंटम को ही तो कंजर्व करके रखा हुआ है। Initial momentum of the entire system equal to final momentum of the entire system, ठीक है। उसके बाद क्या करके रखा है, kinetic energy also remains conserve, ठीक है। मतलब initial kinetic energy of the entire system is equal to final kinetic energy of the entire system, it's as simple as that. अब उसमें कैरी ऑन करने के बाद हमारे सामने जो निकल करके आया है वो ये निकल करके आया था, ठीक है। मैं पहले भी आपको यहां पे दिखाई चुका था कि भाई साहब होने क्या वाला है, u1 minus u2 is equal to क्या होने वाला है बेटा, v2 minus v1। वही चीज यहां भी लिखी हुई है, u1 minus u2 is equal to क्या होना है, v2 minus v1, ठीक है। तो ये important चीज है तुम्हारे पास for elastic collision in one dimension, ठीक है। अब जरा आगे आ जाओ, अब देखो क्या लिखा हुआ है। यहां लिखा हुआ है कि वेलोसिटी निकालनी है बॉडी ए की आफ्टर कोलिजन, कोलाइड होने के बाद, Elastic Collision की बात चल रही है, ठीक है। किसकी बात चल रही है, Elastic Collision की। तो Elastic Collision में कोलिजन होने के बाद ए वाली बॉडी, मतलब पहली वाली बॉडी की क्या वेलोसिटी बचेगी फाइनली, वो आपको निकालना होगा, ठीक है। तो जरा बिल्कुल टाइम लगाए बिना स्टार्ट करते हैं जल्दी से जल्दी, ठीक है। अब देखिए यहां पे आपको जो कहानी बता करके रखी थी ये तो आप समझ गए थे ई के बारे में। मैं चाहता हूं कि इस इक्वेशन को ना आप लिख के रख लो, ठीक है, समझ रहे हो, इस वाली इक्वेशन को एकदम दिल से लगा लो, ये बहुत जबरदस्त है, ये काम करने वाली आपका अभी, ठीक है। Three two one ready go done, हो गया। चलो अब आ जाओ, velocity of body A after collision, ठीक है। तो अब अपने को वो निकालना है। इसका मतलब समझते हैं आप, देखो बेटा अगर u1 है, u1 का मतलब क्या होता है, इनिशियल वेलोसिटी बॉडी A की। उसके बाद अगर u2 है, इसका मतलब क्या होता है, इनिशियल वेलोसिटी बॉडी B की। उसके बाद v1 है, v1 का मतलब क्या होगा, फाइनल वेलोसिटी बॉडी A की, ठीक है, पहली वाली बॉडी की। और v2 है, इसका मतलब फाइनल वेलोसिटी किसकी, बॉडी B की, ठीक है। ये टर्म से आपको वाकिफ होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज क्या निकालोगे, ठीक है। चलो अब जरा शुरुआत करते हैं तुम्हारी, जल्दी करो। देखो जैसे कि हम लोग जान गए हैं पहले से ही, जैसे कि हम लोग जानते हैं पहले से ही कि यार Elastic कोलिजन है तो momentum is going to be conserved, momentum is going to be conserved, ठीक है। तो यहां से कहानी कैसे उठने वाली है कि अच्छा भाई, initial momentum of the entire system is equal to final momentum of the entire system. क्या बोलते हो? पक्का ये वाली बात बिल्कुल सही है, ठीक है। अब जरा ध्यान देना अच्छे से, ये वाली इक्वेशन तुम्हारे पास तो होनी ही चाहिए, ये वाली इक्वेशन तुम्हारे पास तो होनी ही चाहिए, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, ध्यान देना, मुझे निकालना है velocity of A after collision, मतलब मुझे निकालना है कि v1 क्या होगा। क्या निकालना है मुझे? v1 निकालना है। तो v1 निकालने में आपका ध्यान होना चाहिए, ठीक है। अब ये आपके पास इक्वेशन रही। अच्छा, आप एक बात और जानते हैं कि u1 माइनस u2 जो होता है वो होता है v2 माइनस we के बराबर, करवा चुका था, ठीक है। तो ये था E, E था ना, इसका रेशियो था, उसके बाद E की वैल्यू क्या आ गई थी, 1 आ गई थी, तो चक्की यहां चला गया, तो u1 minus u2 is equal to क्या बन गया, v2 माइनस we, ठीक है। अब जरा गौर करना अच्छे से, मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है v1, ठीक है। Final velocity of body A निकालनी है। तो एक काम करो, अगर v1 निकालना है ना, तो एक दफा के लिए यहां से क्या करो, यहां से उचका लो v2, क्या उचका लो, v2, ठीक है। तो अगर आप यहां से v2 उचकाएंगे तो ये हो जाएगा u1 plus v1 is equal to क्या आ जाएगा v2, ठीक है। अगर ऐसी कहानी बन गई है तो अब ऑब्वियसली क्या करेंगे, यहां जो हमने निकाल के रखा है v2 वो क्यों निकाला, ताकि हम यहां पे भर दें इसको। तो यहां पे हो जाएगा m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1, इसको बिल्कुल भी टच मत करो। उसके बाद क्या हो जाएगा m2, और उसके बाद क्या है ये v2, और v2 क्या आ चुका है, v2 आ चुका है, जो लिखा हुआ है उसको छाप देना। तो u1 माइनस u2 प्लस का v1, सही जा रहे हैं, चलो ठीक है भाई साहब, इसको बिल्कुल मत छेड़ना अभी, m1 u1 m2 u2 इसको बिल्कुल मत छेड़ो। अब एक काम करो, यहां पे खेल दो इसके साथ, तो m1 v1 प्लस, अब जरा खोल दो इसका पूरा ब्रैकेट, तो ये क्या हो जाएगा m2 u1 माइनस m2 u2 plus m2 v1, ठीक है। It's as simple as that. आपका पूरा ध्यान इस बात पे होना चाहिए कि आप निकालने क्या वाले हैं। आप निकालने वाले हैं final velocity of body A after collision, that is आपको v1 निकालना है। क्या निकालना है आपको, v1 निकालना है, ठीक है। भाई साहब जरा गौर करो कैसे निकालोगे तुम v1। v1 को एक तरफ पटक दो, वो सबसे बेस्ट रहेगा। तो भाई साहब यहां पे m1 u1 m2 u2, v1 को एक तरफ रहने देना, इसको उचका लेना, तो माइनस का m2 u1, इसको उचका लेना तो प्लस का m2 u2 is equal to, अब यहां पे क्या बचने वाला है, देखो v1 v1 कॉमन आ जाएगा तो m1 प्लस m2 हो जाएगा। देखो ना ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, m1 v1 m2 v1, तो v1 कॉमन निकाल लेना। जैसे v1 आप कॉमन निकालेंगे तो बचेगा m1 प्लस m2। हमने बोला कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, आसान चल रहा है अभी तक तो, ठीक है। अब जरा यहां पे काम देख लिया जाए कि क्या चीजें हो रही हैं, ठीक है। एक तो m2 u2 प्लस m2 u2 बोले तो ट्वाइस ऑफ m2 u2, ठीक है, तो ट्वाइस ऑफ m2 पक्का? क्या करा, M two U two, M two U two, twice बन गया एम टू you to का। उसके बाद अच्छा एम वन you one minus का एम टू you one आ रहा है, ठीक है। तो एक काम करो, you one common निकाल लेना। क्या निकाल लेना बेटा, you one निकाल लो कॉमन। तो एम वन you one है और यहां पे है माइनस का एम टू you to, तो you one common निकाल लोगे ना तो यहां बच जाएगा M one minus M two. ये आपका सॉर्टेड हो गया है लेफ्ट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड में आ रहा है V one M one plus M two, ठीक है। आपका मेन फोकस तो ये होना चाहिए कि आपको निकालना है यहां पे we one. क्या निकालना है आपको, we one निकालना है। बस आप एक काम करिएगा, जब आपको we one निकालना है ना तो आप बस ये करिए, देखिए V one is equal to यहां से क्या होने वाला है, ये होने वाला है twice of M two U two upon नीचे क्या आ जाएगा एम वन प्लस एम टू। ये आ गया twice of M two U two upon नीचे पटक दिया अपन ने M one plus M two, और यहां पे क्या आ जाएगा U one M one minus M two और U one M one minus M two और नीचे आ जाएगा M one plus M two, नीचे आ जाएगा M one plus M two. और ये हो गई आपके पास फाइनल वेलोसिटी किसकी, बॉडी ए की आफ्टर कोलिजन। मैंने पहले ही कहा था कि v1 का मतलब क्या होगा, final velocity of body A, और फाइनल है मतलब आफ्टर कोलिजन ही हो रही होगी ना। तो ये रहा आपके पास v1 की इक्वेशन, जल्दी से जल्दी इसको नोट करो, जल्दी करो। चले फिर इसको नोट कर लिया आप लोगों ने। ये आ गया आपके पास final velocity of body A just after collision. तो v1 की वैल्यू आपके सामने आ चुकी है, ये रहा इसका प्रॉपर एक्सप्रेशन, ठीक है। चले ओके डन। तो ये वाला कार्यक्रम जो v1 यहाँ पे पूछा हुआ था वो ये रहा आपके सामने। लंबा फॉर्मूला मैं समझ रहा हूं, लेकिन यार याद तो करना पड़ेगा इसको, because सवाल आते हैं इसके ऊपर डायरेक्ट, ठीक है। जब सवाल, जब सवाल डायरेक्ट आ रहा है ना तो उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, क्यों, ये फॉर्मूला बस लंबा है, इसको याद कर लो, सवाल डायरेक्ट ही आ जाएंगे। बस वैल्यूज लो, पुट करो, काम खत्म, नंबर लो, चलते बनो, बस that's it, ठीक है। चलो ये वाला खेल तो आपका हो चुका है। अब आपको लेकर के चलते हैं इसके अगले वाले पार्ट के ऊपर। ये वाला पूरा क्लियर कर दिया बेटा, ठीक है। ये वाला v1 निकाल दिया आपको, I guess समझ में आ गया होगा। अब निकालने वाले हैं sir velocity of body B निकालना है इस बार, ठीक है, बट आफ्टर कोलिजन ही निकालना है, ठीक है। तो पहले हमने v1 निकाला था, अब हमको निकालना है v2, मतलब final velocity of body B निकालनी है, दूसरे वाली बॉडी की निकालनी है वेलोसिटी। चलो भाई साहब कूद पड़े इसके ऊपर, जल्दी आ जाए, रेडी, चलो गो। अब ध्यान देना, एक बात तो श्योर है, कौन सी बात श्योर है, मोमेंटम कंजर्व्ड होता है, ठीक है। क्या कंजर्व्ड होता है, मोमेंटम कंजर्व्ड, मतलब initial momentum of the entire system m1 u1 plus m2 u2 is equal to final momentum is equal to final momentum of the entire system, ठीक है। क्या आपको यहां तक कोई परेशानी है? पक्का? चले आगे बढ़ते हैं। अब जरा ध्यान दीजिएगा, नाउ आपको एक चीज पता होगी, देखिए रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन और रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, इन दोनों की वैल्यू जो होती है वो बिल्कुल बिल्कुल बराबर होती है, बिकॉज ई की वैल्यू हो जाती है वन फॉर Elastic Collisions, ठीक है, it's as simple as that. तो इसका मतलब है ये कि u1 माइनस u2 जो होगा वो होगा v2 माइनस v1 के बराबर, it's as simple as that. अब जरा गौर करिएगा, आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है final velocity of body B after collision, obviously, मतलब v2 निकालना है। जब v2 निकालना है ना तो एक काम करो, यहां से v1 निकाल लो। भाई मैं ये पहली बार थोड़ी कर रहा हूं, मैं ये पहली बार थोड़ी कर रहा हूं, इससे पहले क्या करा था, इससे पहले मुझे फाइनल वेलोसिटी ए की निकालनी थी, मतलब v1 निकालना था, तो मैंने वहां पे पहले v2 निकाल दिया था, उसको पुट किया था। वैसे ही जब मुझे यहां पर v2 निकालना है तो मैं पहले v1 निकाल लूंगा, उसको पुट कर लूंगा, ठीक है। नाउ अगर यहां से v1 को उचकाया जाए, ठीक है, तो v1 को यहां पटको, अकेली कौन बचेगी राइट में, अभी तो बच रही है v2, ठीक है, बाकी इसको यहां पटको, माइनस का u1 प्लस का क्या हो जाएगा u2 हो जाएगा, it's as simple as that, ठीक है। अब ये आपके पास देखो v1 निकालना पड़ेगा पहले तो, तो v1 यहां निकाला तो v2 माइनस u1 प्लस का u2, it's as simple, ठीक है। अब जरा इसकी वैल्यू को पुट कर देते हैं ऊपर वाली इक्वेशन में, ठीक है। जैसे हम इसको पुट करेंगे ऊपर वाली इक्वेशन में तो हमारे पास क्या आने वाला है, जरा गौर फरमाइएगा अच्छे से। देखिए m1 u1 plus m2 u2, इसको तो हम छेड़ ही नहीं रहे, ठीक है। उसके बाद m1, अब आ गया है मौका v1 को पुट करने का, और v1 हम निकाल चुके थे कायदे से, तो v1 क्या आ चुका था, v2 minus u1, v2 minus u1 plus का u2, it's as simple as that. बेटा टर्म्स बड़े कंफ्यूजिंग है, v1 u1 v2 u2, तो इन टर्म्स से आपको ना बड़ा ख्याल रखते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा, अदरवाइज फिर बीच में खेल हो जाएगा, ठीक है। चलो तो m1 आ गया तुम्हारे पास यहाँ पे, और v1 हम लोगों ने यहां से उछा के यहाँ पे पुट कर दिया है, ठीक है। उसके बाद क्या बचेगा, ध्यान देना कहां पुट कर रहा हूं, प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेशन की इक्वेशन के अंदर पुट कर रहा हूं, ठीक है। Initial momentum of the entire system equal to final momentum, बस वो कर रहा हूं। तो क्या हो जाएगा m2 v2, ऊपर देखो m2 v2, ये वाली बात समझ में आ गई, बस खोल दो ब्रैकेट भाई साहब, कोई इतने टेंशन वाली बात नहीं है। तो m1 u1 m2 u2 is equal to, खोल दो उसका ब्रैकेट, तो m1 v2 minus m1 u1 plus m1 u2, सब में m1 मल्टीप्लाई कर दिया, m1 v2 आ गया, ये आ गया और ये वाला टर्म आ गया, हाँ जी सही चल रहा है। उसके बाद प्लस का m2 v2। अच्छा भूल मत जाना, निकालना है क्या है, यहां निकालना है हम लोग को velocity of body B after collision, मतलब क्या निकालना है, v2 निकालना है। क्या निकालना है भाई लोग, v2 निकालना है। तो एक काम करो, पहले सबसे फुर्सत में तो एक काम करता हूं, इसको तो मैं छेड़ ही नहीं रहा, This remains untouched, ठीक है। अब एक काम करो, V2 वालों को एक तरफ रहने दो और बाकी सब टर्म्स को एक तरफ फेंक दो। तो V2 वाला बोले तो ये वाला और ये वाला, ठीक है, पहले और आखिरी वाले को मत छेड़ना, दोनों को बीच वाले से उचका लो यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा, प्लस का m1 u1 और इसको उचका लो तो माइनस का m1 u2। क्या बोलते हो भाई लोग, पक्का डन, क्लियर है? चलो बहुत जबरदस्त। तो यहाँ पे कितना आ गया हमारे पास, ये आ गया प्लस का और ये आ गया माइनस का। चलो बहुत बढ़िया। अब एक काम करो, यहाँ से v2 common ले लो, तो v2 तो कॉमन लेना पड़ेगा, वही तो निकालना है। जैसे v2 common लूंगा तो m1 प्लस m2 आ जाएगा। क्या बोलते हो, पक्का डन। चलो अब जरा लेफ्ट पे कार्यक्रम किया जाए भाई, m1 u1 m1 u1, दो दो बार दिख गया m1 u1, मतलब ट्वाइस ऑफ m1 u1, हमने पकड़ लिया इसको तो भाई। उसके बाद जरा गौर करिएगा, यहां पे m1 u2 है और यहां पे m2 u2 है, ठीक है। तो यहां से एक काम करो, u2 कॉमन निकाल लो। क्या कर लो बेटा, यहां से u2 कॉमन निकाल लो। जैसे u2 आप कॉमन निकालेंगे ना तो क्या बचेगा, m2 माइनस m1, क्या बचेगा, m2 माइनस m1, ठीक है। इत्मीनान से गौर फरमाइएगा आप लोग, पहला और तीसरा टर्म ऐड होके ट्वाइस ऑफ दैट हो गया। उसके बाद m2 u2 माइनस m1 u1, m1 u2, ठीक है। तो u2 कॉमन निकाल लिया तो m2 माइनस m1 बच गया, और यहां पे क्या बच रहा है, v2 m1 प्लस m2, ठीक है। अब इसके हिसाब से जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे सामने कुछ काया पलट इसकी ऐसे होने वाली है। नाउ गौर फरमाइए, नाउ अब यहां से मुझे v2 निकालना है, मुझे यहां पे v2 ही तो चाहिए था, तो v2 क्या हो जाएगा भाई, m1 प्लस m2 को नीचे पटक दो ना, ठीक है, m1 प्लस m2 को नीचे पटक दो, इसके भी नीचे, इसके भी नीचे आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ m1 u1 अपॉन नीचे क्या आ गया, m1 प्लस m2, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। प्लस के बाद क्या लिखा हुआ है, u2, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, m2 माइनस m1, और नीचे क्या आ जाएगा, m1 प्लस m2, टेंशन वाली कोई बात नहीं, बस खत्म। ये आपके पास आ गया है फाइनल वेलोसिटी किसकी, दूसरी वाली बॉडी की, after collision obviously, because collision के पहले क्या होगा, अप्रोच होगा, ठीक है, सब कुछ इनिशियल, कोलिजन के बाद क्या होगा, सेपरेशन, सब कुछ फाइनल, ठीक है। चलो तो ये वाला आ गया v2 का इक्वेशन जो कि आपसे यहां पर डिजायर्ड था। What is the velocity of body B after collision, so this is going to be the velocity of body B after collision. अब वही चीज है, ए वाली बॉडी की वेलोसिटी का फॉर्मूला भी लंबा आ गया था, बी वाली बॉडी की वेलोसिटी का फॉर्मूला भी लंबा आ गया। आपका काम बस ये है कि जल्दी से जल्दी इसको नोट करिए और फिर हम इसमें आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए। चलिए गजब, ये तो फिर आप लोगों ने लिख लिया होगा। अब जरा देखा जाए कि हमसे क्या पूछा हुआ था, हमने वही तो निकाला है, v2 पूछा हुआ था भाई साहब, v2 मतलब velocity of body B after collision, final velocity, तो वो तो हमारा कार्यक्रम हो चुका है। अब जरा अगली बात पे आ जाया जाए, ये दरअसल एक केस है, ठीक है। ये केस क्या है कि वेलोसिटीज निकालनी है आपको, मतलब देखिए बेटा V1 का मतलब होता है फाइनल वेलोसिटी पहली वाली बॉडी का, V2 का मतलब होता है फाइनल वेलोसिटी बट दूसरी वाली बॉडी का, U1 का मतलब इनिशियल वेलोसिटी पहली वाली बॉडी का और U2 का मतलब होता है इनिशियल वेलोसिटी दूसरी वाली बॉडी का। तो जो मैंने बोला है इसको लूप पे सुन लो और लिख लो तरीके से, ठीक है। नाउ अब आपको उन्हीं वेलोसिटीज के बारे में बात करनी है, बट यहां पर एक बहुत ही प्यारी सी कंडीशन को इंपोज कर दिया गया है। वो कंडीशन ये है कि तब निकालो वेलोसिटी जब बॉडीज का मास जो है वो बराबर हो, ठीक है। चलो कोई बहुत ज्यादा अलग कंडीशन नहीं है, ठीक है, बट इस कंडीशन के ऊपर सवाल आपके सामने दिख जाएंगे, इसलिए मैं इसको एक बार डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। इतना ध्यान रखो, निकालना है क्या है, वेलोसिटीज ही निकालनी है, बट कंडीशन क्या इंपोज कर दिया कि दोनों बॉडी का मास सेम है, ठीक है। अब देखा जाए, देखो बेटा कैसे करेंगे इसको, तो ये करने के लिए मैंने आपके सामने ना जो V1 और जो V2 था वो मैंने एक साथ लिख दिए हैं, ठीक है। चलिए तो आप लोग भी कॉपी में लिखते हुए चलिएगा, बाकायदा उसको रेफर करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो अब V2 निकाल के रख दिया था मैंने आपके सामने, V1 भी निकाल के रख दिया था, अब बस लिख दिया आपके लिए, ठीक है। अब जरा कंडीशन के बारे में सोचा जाए और उसी पे बिल्डअप किया जाए, ठीक है। तो कंडीशन जो इंपोज करी है वो कंडीशन दरअसल ये इंपोज करी है कि दोनों बॉडीज का मास बराबर है, मतलब M1 और M2 दोनों बराबर हैं। अगर दोनों बराबर ही हैं तो क्यों ना हम उसको m बोल दें, क्यों ना हम उसको m बोल दें, ठीक है। अगर ऐसी बात है तो बोल दो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा इसके बाद पता है क्या हो जाएगा, जब आपको V2 निकालना था ना, क्या निकालना था आपको, V2 जब निकालना था, तो अब देखें इस पे क्या फर्क पड़ने वाला है, जरा गौर करिएगा अच्छे से, ठीक है। क्या निकालना है, V2। देखो बेटा ट्वाइस ऑफ M1 M1 मत लिखो, M1 M2 दोनों सेम हो गए, तो m U1 upon नीचे क्या हो जाएगा m1 plus M2। जब m1 plus M2 करोगे तो वो हो जाएगा m plus m plus U2, M2 minus M1 करोगे तो m minus m कर रहे हो, और यहां पे क्या हो जाएगा m plus m, दोनों का मास बराबर है ना बेटा, इसलिए, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, देखो भाई साहब m plus m कितना हो जाएगा 2m, तो 2m u1 upon नीचे क्या हो जाएगा m plus m बोले तो 2m हो जाएगा, प्लस इसके बाद यहां पे क्या हो जाएगा m माइनस एम, निपट गया जीरो, बस निपट गया तो पूरा निपट गया जीरो, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा 2m से 2m कट जाएगा, क्या बचेगा u1 बचेगा। ओके, इसका मतलब यह है कि अगर दोनों बॉडीज का मास सेम होगा ना तो फाइनल वेलोसिटी ऑफ दूसरी वाली body is equal to initial velocity of पहली वाली बॉडी, ये हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। आया आपको समझ? जल्दी बताओ भाई लोग, ये बहुत तगड़ी चीज थी, इक्वेशंस में ही पूरा खेल हो गया, ठीक है। अब जरा गौर करें अगले वाले पॉइंट के ऊपर, V1 पे जरा गौर किया जाए कि इसकी कहानी कैसे चेंज होती है। देखिए 2m2u2, इसका मतलब क्या हो जाएगा twice of m times u2 upon नीचे क्या है बेटा m1 प्लस m2, मतलब वही वाली कहानी m प्लस एम, ठीक है। उसके बाद प्लस क्या था u1, उसके बाद क्या था m माइनस एम अपॉन नीचे क्या हो जाएगा m प्लस एम, हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। अब ये अपन जानते ही है 2mu2, तो उसको रहने दो, उसके बाद m प्लस एम क्या होने वाला है, 2m होने वाला है। इसके बाद क्या होने वाला है, शून्य होने वाला है, जीरो, बिकॉज ये तो निपट गया ना m माइनस एम। अब इसके बाद क्या बचेगा, ओके, इसके बाद सिर्फ u2 बच रहा है। इसका मतलब फाइनल वेलोसिटी ऑफ पहली वाली body is equal to initial velocity of दूसरी वाली body, it's as simple as that, ठीक है। तो ये स्पेशल केस के करस्पॉन्डिंग जो होना है वो मैंने करके दिखा दिया। फाइनल वेलोसिटी दूसरी वाली बॉडी की is equal to initial velocity पहले वाली बॉडी की, और फाइनल वेलोसिटी जो टक्कर के बाद जो वेलोसिटी है पहली वाली बॉडी की वो दरअसल इनिशियल वेलोसिटी ऑफ दूसरी वाली बॉडी के एग्जैक्टली बराबर आने वाला है। It's as simple as that, ठीक है। तो जल्दी इसको नोट कर लो, जल्दी इसको नोट कर लो, फिर इसमें अपन आगे बढ़ने वाले हैं, जल्दी करिए। चले भाई लोग जबरदस्त, इसको नोट कर लिया आप लोगों ने। अब जरा इसे क्लियर किया जाए, अब जरा इसे क्लियर किया जाए और फिर आपके साथ बढ़ते हैं इसके ठीक अगले वाले कंटेंट के ऊपर बिना समय लगाए हुए। तो ये हमने देख लिया अभी, ठीक है, velocities of the body if the masses are equal, ये हमारा अभी हो चुका है। अब आ गए हैं inelastic collision in one dimension के ऊपर। जो भी इसके की फीचर्स हैं मैं बार बार एकदम चिल्ला चिल्ला के बता दिया मैंने कि भैया Inelastic Collision में सबसे important बात जो दिमाग में अटकनी चाहिए वो ये है कि यहां पर काइनेटिक Energy कंजर्व्ड नहीं होता, लेकिन हालांकि मोमेंटम कंजर्व्ड है और मैकेनिकल Energy भी बाकायदा से कंजर्व्ड होती है, ठीक है। अब यहां देख लो क्या लिखा हुआ है, the bodies, the bodies colliding involving some loss of kinetic energy, therefore the collision is called as inelastic collision. It's as simple as that, ठीक है, पक्की बात है। अब उसके बाद क्या लिखा हुआ है, for a perfectly elastic collision both the bodies will stick to each other. अगर परफेक्टली Elastic Inelastic Collision अगर हुआ है तो both the bodies will stick to each other after collision given that the second body was initially at rest. इस बात को मैं बाकायदा बना करके दिखा दूंगा आपको, ठीक है, उस बात को लेके बिल्कुल बेफिक्र रहिएगा। चलिए शुरुआत करें, जरा देखिए, बात हो रही है अभी Inelastic Collision की। किसकी बात हो रही है? यहां पर आपसे बातचीत चल रही है Inelastic Collision की, ठीक है। अब यहां पे क्या होता है जरा गौर करिएगा अच्छे से, ठीक है। देखिए कोलिजन से पहले के हालात देख लो, फिर कोलिजन के बाद के हालात देख लेना, ठीक है। ये पहली वाली बॉडी जिसका मास था m1, initial velocity was u1। उसके बाद दूसरी वाली बॉडी जिसका मास था m2 और इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, u2 थी। आफ्टर कोलिजन क्या हो रहा है, आफ्टर कोलिजन ये हो रहा है कि ये रही बॉडी m1 जिसका मास था m1 और इसका फाइनल वेलोसिटी हो गया है v1, और ये रही वेलोसिटी, ये रही बॉडी m2, इसकी वेलोसिटी क्या हो चुकी है, v2 हो चुकी है। मोमेंटम तो कंजर्व्ड ही है, उसमें कोई दो राय नहीं है, मोमेंटम तो कंजर्व्ड ही है। इसका मतलब m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1 plus m2 v2, because momentum का फॉर्मूला क्या होता है, mass into velocity, mass into velocity, mass into velocity equal to mass into velocity, mass into velocity, वही तो करा है, ठीक है। ये वाली कहानी आ गई। अब उसके बाद लिखा है if the second body was initially at rest and after collision they stick to each other, मतलब ये है अगले वाले केस पे आ जाए, ठीक है, यहीं पर यहीं पर बना के दिखा देता हूं, जरा देखना इसके बारे में क्या हो रहा है। If second body was initially at rest, if the second body was initially at rest and after collision, second body initially rest पे थी और आफ्टर कोलिजन क्या हुआ कि they stick to each other, and after collision they stick to each other, they stick to each other. तो इससे क्या होने वाला है जरा इस पे गौर फरमाइएगा। गौर ये करना है आपको यहां पे, देखो क्या होता है। जैसे मान लो M1 this was moving initially with a velocity of u1, ठीक है, लेकिन जो दूसरा वाला आइटम है, जो भाई साहब जो दूसरा वाला आइटम है, एक काम करते हैं इसको थोड़ा बड़ा बनाते हैं, इसको बनाते हैं जरा सा बड़ा, ठीक है, और ये इसका मास क्या है m1, इसकी वेलोसिटी क्या थी u1, और इसको बनाते हैं जरा छोटा, ये फिर दूसरा है, इसका मास क्या है m2 और ये रेस्ट पर है, ठीक है। ये कैसी है बेटा, ये है रेस्ट पर, मतलब इनिशियल वेलोसिटी दूसरी वाली बॉडी कितनी है, जीरो के बराबर है। टक्कर के बाद क्या हुआ पता है, टक्कर के बाद दोनों बॉडी चिपक गई एक दूसरे के साथ। तो कहानी ऐसी हो रही है कि ये बड़ी वाली बॉडी, ये जो पहली बड़ी वाली बॉडी थी, ये बड़ी वाली बॉडी और इसके साथ चिपक गई है ये छोटी वाली body, m1 m2। Now these two bodies are moving as a single entity. Now these two bodies are moving as a single entity, और जिसकी जो कंबाइंड वेलोसिटी है, इसकी जो कंबाइंड वेलोसिटी है वो है v के बराबर। किसके बराबर है? V के बराबर। अब आपको ये निकाल के दिखाता हूं कि इस कंबाइंड वेलोसिटी को कैसे निकाला जाएगा। चलो रेडी हो भाई लोग, पक्का डन। ये देख लिया, ये समझ में आ गया, बड़ा important, बहुत नेचुरल केस, ठीक है। अब जरा गौर करो क्या हो रहा है। चलो ओके डन, ठीक है। अब जरा करते हैं कि कैसे निकालेंगे इसकी वेलोसिटी। चलो भाई लोग बिना टाइम लगाए शुरुआत करते हैं। मोमेंटम जितना इनिशियल होगा सिस्टम का उतना ही मोमेंटम फाइनल होगा। बेटा Elastic कोलिजन हो, Inelastic Collisions हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मोमेंटम दोनों में ही कंजर्व्ड होता है, ठीक है। चलो अब जरा गौर करें, मोमेंटम इनिशियली कितना था m1 u1, momentum finally कितना था m2। भाई साहब u2 की तो वैल्यू जीरो के बराबर है, गौर करें U2 की वैल्यू किसके बराबर है, जीरो के बराबर है, बिकॉज दूसरी वाली body was initially at rest, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया भाई साहब, m1 और इसकी वेलोसिटी क्या होगी, v के बराबर। उसके बाद m2 और दोनों बॉडी साथ साथ मूव कर रही हैं तो एक ही वेलोसिटी के साथ मूव कर रही होंगी, तो यह आ जाएगा m1 u1 निपट के जीरो, यहां से v कॉमन निकाल लिया जाए तो आ जाएगा m1 प्लस m2। अब उसके बाद जब आपको बस कंबाइंड वेलोसिटी v निकालनी थी तो कंबाइंड वेलोसिटी v क्या आने वाली है, यहां उसका दो उसको, यहां पे क्या आ जाएगा m1 u1 और नीचे पटक देना m1 प्लस m2 आया।
क्या बोलते हो भाई लोग, पक्का डन है? सेम काम कर रहा है, सिंपल सा काम कर रहा है। M one you one ये तो निपट के जीरो, यहां से v common निकल चुका है, तो क्या बचेगा m one u one equal to v times this. जब v निकालना था तो m one u one के नीचे इसको पटक दिया, m one plus m two, काम खत्म हो गया आपका, ठीक है। जल्दी इसको नोट कर लीजिए, three two one ready go done. चलो हो गया होगा भाई साहब, कॉपी किताब लेके बैठा करिए तब जबरदस्त काम होता है, कॉपी किताब लेके बैठा करिए तब जबरदस्त काम होता है। और कंबाइंड वेलोसिटी तो आपकी निकाल के रख दी, ठीक है, कंबाइंड वेलोसिटी आपकी ये रही, अगर नोट नहीं करा होगा तो इसको भी जरा नोट कर लीजिएगा। चलें आगे बढ़े अब, ओके बेटा डन। अब यहां पे अपना हो चुका है inelastic collision in one dimension, जब बॉडी स्टिक हो जाएंगी उसका फंडा भी अपन ने क्लियर कर दिया है। अब आ गया है sir loss of kinetic energy, ठीक है भाई साहब, यही सबसे बड़ा की पॉइंट होता है Inelastic Collision का, loss in the value of kinetic energy, ठीक है। अब कितना लॉस आएगा वो आपको निकालना है। इसका ना एक सिंपल सा मैं आपको एग्जांपल देता हूं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आपके पास हजार रुपए, ओहो इतनी अमीरी, ठीक है, आपके पास मान लीजिए हजार रुपए है, वो इनिशियल अमाउंट है आपके पास, ठीक है। उसके बाद तुम कहीं पे गए, ठीक है, अब तुम किसके साथ गए मेरे को नहीं पता, लेकिन तुम कहीं पे गए, ठीक है। उसके बाद तुम रेस्टोरेंट वगैरह गए होगे, आप किसके साथ गए मुझे नहीं पता, लेकिन जब तुम वापस घर की तरफ आए ना, तुम्हारे पास बचे हैं सिर्फ पचास रुपए। कितने बचे? ओहो पचास रुपए, इतनी गरीबी। तो हुआ क्या, इनिशियली कितने पैसे थे अपने पास? हजार रुपए, फाइनली कितने बचे? पचास बचे। तो भैया चेंज कितने का आया? एक बात तो श्योर है कि लॉस हुआ है, ठीक है। अब वो हम ऐसा मान रहे हैं लॉस हुआ है, बट एग्जैक्टली कितने अमाउंट का लॉस हुआ है उसके लिए एक काम करना, मनी इनिशियली कितना था? हजार रुपए ओनली, ठीक है, और उसके बाद जो कुछ भी हुआ तो मनी कितना बचा फाइनली? मनी बचा कितना? पचास, लिटरली ओनली, ठीक है। अब यहां पे लॉस कितने का आया, तो लॉस निकालने के लिए क्या करेंगे भाई साहब, मनी इनिशियल माइनस मनी का कर देंगे फाइनल। इनिशियल कितना था माइनस फाइनल कितना बचा, फाइनल कितना बचा, फाइनल बचा पचास, तो आपका आंसर कितना आ गया नौ सौ पचास। कितना आ गया नौ सौ पचास। अच्छा ये आपका नौ सौ पचास का तो लॉस हो रहा है, क्या हो रहा है ये नौ सौ पचास का लॉस हो रहा है, ठीक है। तो भाई साहब एक बात पे जरा गौर करिएगा, अगर इनिशियल अमाउंट फाइनल अमाउंट से ज्यादा है, ठीक है, इसका मतलब यह है कि इनिशियली पैसे ज्यादा थे, बाद में पैसे कम हो गए, तो इसका मतलब है कि लॉस तो हो रहा है, दैट्स फॉर श्योर, ठीक है। और अगर ऐसा है कि इनिशियल अमाउंट कम था, फाइनल अमाउंट ज्यादा है, मतलब एक्स्ट्रा पैसे आ गए होंगे, इसका मतलब गेन हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई? पक्का? अब जरा गौर करिएगा, देखो money initial minus money final, ठीक है। अगर मैं आपसे लॉस की बात करूंगा, किसकी बात करूंगा? लॉस की बात करूंगा। इनिशियली अमाउंट ज्यादा, फाइनली अमाउंट कम, ठीक है। इनिशियल अमाउंट ज्यादा रहा होगा, लॉस हो गया तो पैसे बाद में कम हो गए, तो यहां पे M initial minus M final करने पे आंसर जो आएगा ना वो हमेशा पॉजिटिव आएगा।
Because positive क्यों आएगा मेरे भाई? क्योंकि एम आई बड़ा है ना और एम एफ छोटा है। आया समझ? पक्का? इस फंडे को जरा ध्यान रखना, चाहो तो कहीं नोट कर लो उसको, ठीक है। 3 2 1 रेडी गो डन। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं भाई सब, ठीक है। अब आ रहे हैं सीधे loss of kinetic energy during inelastic collision के ऊपर, जल्दी करेंगे। चले भाई लोग, ओके डन। अब आ जाते हैं loss of kinetic energy in elastic in inelastic collision के अंदर, ठीक है। अब जरा गौर करें क्या होता है, लॉस ही तो निकालना है, क्या निकालना है? लॉस निकालना है, तो कुछ नहीं करना है, इनिशियल निकाल लो काइनेटिक Energy, माइनस निकाल लो फाइनल काइनेटिक Energy. अगर इनिशियल माइनस फाइनल करने के बाद अगर वैल्यू पॉजिटिव आती है, इसका मतलब इनिशियल वाली वैल्यू ज्यादा थी और फाइनल वाली वैल्यू जो थी वो कम थी, मतलब इनिशियल ज्यादा फाइनल कम, क्लियरली लॉस हो गया, ठीक है। बस इतनी सी बात है। अब जरा गौर करें कैसे इसको किया जाएगा कैरी आउट, ठीक है। पहले मैं निकाल चुका था कंबाइंड वेलोसिटी, क्या निकाल चुका था? कंबाइंड वेलोसिटी। इसी के दम पे हम जरा आगे बढ़ने वाले हैं, जरा गौर करें। चलिए बेटा, तो पहले हम निकाल लेते हैं काइनेटिक Energy इनिशियल। क्या निकाल लेते हैं? काइनेटिक Energy इनिशियल। तो ये हो जाएगा हाफ एम वन you one का स्क्वायर, क्योंकि जो दूसरी वाली बॉडी थी ना, दूसरी वाली body was initially at rest, ठीक है। ये वाली जो दूसरी वाली बॉडी थी that was initially at rest, तो उसके पास कोई काइनेटिक Energy ऑब्वियसली नहीं मौजूद है, ठीक है। अब जरा गौर करते हैं कि क्या होने वाला है फाइनली, ठीक है। ये था हमारे पास इनिशियल, अब निकाल दो फाइनल काइनेटिक Energy फाइनल, तो ये हो जाता है हाफ, उसके बाद मास क्या है? कंबाइंड मास है। मास क्या है? कंबाइंड मास है, तो m1 plus m2, because दोनों आइटम साथ साथ मूव कर रहे हैं ना। यहां आपने गौर किया होगा कि जो दोनों आइटम थे वो एग्जैक्टली साथ साथ मूव कर रहे थे, m1 plus m2, और कंबाइंड वेलोसिटी क्या है उसकी? v के बराबर है। तो v मैंने आपको यहां पे निकाल करके बाकायदा दिखा दिया है, क्या लिखा हुआ है? m1 u1 upon m1 plus m2, ठीक है। अब जरा गौर करें, half into mass into velocity का स्क्वायर, तो वेलोसिटी क्या है? m1 u1 upon m1 plus m2 का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। It's as simple as that. अब जरा गौर करिए, काइनेटिक Energy क्या निकल रही है final, half m1 plus m2, और यहां ऊपर क्या आने वाला है? यहां ऊपर आने वाला है m1 का स्क्वायर, उसके बाद क्या हो जाएगा u1 का स्क्वायर, उसके बाद नीचे क्या हो जाएगा? नीचे हो जाएगा m1 plus m2 का स्क्वायर, ठीक है। नीचे क्या हो जाएगा? M1 plus m2 का स्क्वायर, ठीक है। अब जरा गौर फरमाइएगा अच्छे से, ठीक है, क्या होने वाला है? M1 plus m2 और एक m1 plus m2 गायब हो गया। अब उसके बाद जब ये गायब हो गया तो सर क्या बचा, जरा गौर करिएगा। अब जो बच रहा है ना वो ये बच रहा है, हाफ m1 का स्क्वायर u1 का स्क्वायर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा m1 plus m2, ठीक है। ये आपके पास आ चुका है kinetic energy that too final. तो भाई साहब वो बन गई फर्स्ट इक्वेशन और ये बन गई आपके पास में सेकंड इक्वेशन। आपको तो निकालना है कि चेंज कितना आ रहा है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, हम निकालते हैं change in the kinetic energy. तो मैं क्या बोल रहा हूं, इनिशियल माइनस फाइनल कर लो। क्या कर लो बेटा? इनिशियल माइनस फाइनल कर लो, ठीक है। इनिशियल कितना आया था?
Half m one u one का स्क्वायर, ये आपके पास है फाइनल मौजूद, ठीक है। तो हाफ एम वन का स्क्वायर you one का स्क्वायर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा m one plus m two. सही जा रहे हैं अपन? हाँ जी बिल्कुल सही जा रहे हैं। अब एक काम किया जाए, यहां से हाफ एम वन और you one का स्क्वायर कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है। तो एम वन you one का स्क्वायर अपॉन टू भी यहां से कॉमन निकाल लिया जाए। जैसे आप यहां से कॉमन निकालेंगे बचेगा वन माइनस, अब यहां पे क्या हो गया, हाफ तो कॉमन आ गया, you one का स्क्वायर भी कॉमन आ गया, एक एम वन बाहर आ चुका है तो बचेगा बस एम वन अपॉन नीचे क्या बचने वाला है m one plus m two. सही जा रहे हैं, बाकायदा जा रहे हैं, ठीक है। अब इसके पास क्या, इसके बाद क्या बचेगा जरा गौर करना, यहां से एम वन you one का स्क्वायर बाई टू, इसको मत टच करो, इसको मत टच करो। अब जरा इसको खेल दो तो क्या हो जाएगा m one plus m two minus m one, तो लिख दो step wise m one plus m two minus का एम वन अपॉन नीचे बचने वाला है m one plus m two. अब उसके बाद जिसको जाना है उसको जाना है, that is यहां से m1 और m1 जो है वो तो गायब हो गए, और जब m1 से m1 गायब हो चुका है तो जो बच रहा है वो क्या बच रहा है जरा गौर फरमाइएगा। यहां बचेगा देखो m2 बचा ऊपर, तो m1 m2 into u1 का स्क्वायर क्या हो जाएगा m1 m2 into u1 का स्क्वायर, ठीक है। m1 m2 u1 का स्क्वायर अपॉन नीचे आ जाएगा twice of m1 plus m2, ठीक है। अब जरा एक बात पे गौर करिएगा, यह आ गया है हमारे पास change in the kinetic energy, क्या आ गया है change in the kinetic energy. और अगर आपने एक बात नोट करी होगी, ये जो m1 m2 u का square upon twice of m1 plus m2 है, this is going to be a positive quantity. इसमें कोई कहीं से कहीं तक चांस नहीं है कि इसका आंसर जो है वो निगेटिव आ जाए, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ नाउ, इसका मतलब ये हुआ कि now change in the kinetic energy that is K initial minus K final is a positive quantity, ठीक है। Which means, जिसका मतलब सीधी तौर पे ये होता है, which means that, देखो भाई साहब K initial minus K final करने पे अगर वैल्यू आ रही है पॉजिटिव, इसका मतलब सिंपल सी बात है कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू फाइनल काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू से ज्यादा रही होगी, ठीक है। तो इनिशियल वैल्यू ज्यादा थी, बाद में वैल्यू घट गई, ठीक है, कम हो गई, तो के फाइनल कम हो चुका है। अगर के फाइनल कम हो चुका है, देयरफॉर एक बात श्योर है कि काइनेटिक एनर्जी इज लॉस्ट, एक बात श्योर है कि kinetic energy is for sure lost, it's as simple as that, ठीक है। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई? तो काइनेटिक एनर्जी का लॉस तो हो रहा है, अब एग्जैक्टली काइनेटिक एनर्जी का लॉस कितने अमाउंट से हो रहा है, वो इतने अमाउंट से हो रहा है m one m two u one का square upon twice of m one plus m two. तो ये रहा आपके पास काइनेटिक एनर्जी के लॉस का पूरा का पूरा डेरिवेशन। जल्दी इसको नोट करो, फिर इसमें आगे बढ़ेंगे जल्दी।
चलिए गजब, तो इसको आप लोगों ने लिख लिया होगा पूरा तरीके से। अब जरा इसको निपटाया जाए और बढ़ा जाए इसके अगले वाले कंटेंट की तरफ। चलें निपटाएं इसको, चलो बेटा, ओके गुड। अब ये तुम्हारे पास था पूरा loss of kinetic energy in the case of inelastic collision, वो हमारा हो चुका है। अब यहां पे हम शुरू करने वाले हैं elastic collision in two dimensions. Two dimensions के अंदर कैसे कैरी आउट करने वाले हैं हम Elastic Collisions को, वो जरा देखना है आपको। चलिए बिना समय लगाए जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लीजिए एक बॉडी है, इस वाली बॉडी का मास कितना है, इस वाली बॉडी का मास है m1, ठीक है, और ये वाली बॉडी इस एक्सिस के अलोंग मूव कर रही है with a velocity of u1 मान लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये एक्सिस को जाने दो यार, इस एक्सिस के अलोंग तो मोशन होना ही है ना, ठीक है। अब क्या होगा कि एक और बॉडी होगी यहाँ पे, मान लेते हैं छोटी सी बॉडी मान लेते हैं, एक दूसरी बॉडी है, इस वाली बॉडी का मास कितना है, इस वाली बॉडी का मास था m2, ठीक है, और ये बॉडी इस तरफ प्रोपोगेट कर रही थी with a velocity of u2, ठीक है। जैसे यहां पे टक्कर हो गई, मान लीजिए कि टक्कर हो रही है इसी पॉइंट पे, मान लेते हैं, मान लेते हैं कि टक्कर हो रही है इस पॉइंट पे, तो ये जो एक्सिस मैंने बनाई है यहां टक्कर हुई, इसके बाद बॉडीज पूरी ऐसे छितर जाएंगी, ठीक है, एक बॉडी नीचे एक बॉडी ऊपर निकल जाएगी, ठीक है। तो मान लो अब टक्कर के बाद हुआ ये है, टक्कर के बाद हुआ ये कि जो ये वाली बॉडी थी ना, अब वो यहां भागना शुरू कर दी, तो इसका मास कितना है ऑब्वियसली m2, ठीक है, और अब ये इधर भागना शुरू कर दी है with a new velocity of v2, ठीक है। और ये जो दूसरे, ये जो पहला वाला मास था m1, वो मान लो अब वो यहां भागना शुरू कर दिया है, तो मास कितना है इसका, इसका मास है m1। अच्छा ये वाली बॉडी छोटी है ना, ये वाली बॉडी जरा छोटी थी और ये वाली बॉडी जरा कंपैरेटिवली बड़ी है, ठीक है, तो बड़ा बनाते हैं इसको। अब क्या हो रहा है कि ये इसका मास क्या था, m1 था, और ये जो m1 वाला मास था वो यहां भागना शुरू कर दिया है with a velocity of v1। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं आप लोग को। तो होने क्या वाला है, टक्कर होने के बाद फिर m1 m2 जो है वो यहां जाने वाली है और <clears throat> ये वाली बॉडी जाने वाली है इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में, ठीक है। यहां तक कोई परेशानी, पक्का डन। अब जरा गौर करें, ये जो एंगल यहां पर बन रहा है इसको हम थीटा नाम दे देते हैं, और जो एंगल नीचे बन रहा है इसको हम नाम दे देते हैं फाई का। क्या नाम दिया इसको हमने, फाई का नाम दिया। It's as simple as that, ठीक है। अब आप एक बात पे जरा गौर करिएगा, यहाँ पे एक बात तो श्योर है कि ये जो कोलिजन हो रहा है यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी, सॉरी यहाँ पर मोमेंटम जो है वो कंजर्व्ड होने वाला है along the x axis and along the y axis as well. बिल्कुल हाँ, यही तो सही बात है इसकी कि यहाँ पे हो क्या रहा है कि momentum is a vector quantity, इसको आप रिजॉल्व करेंगे एक्स एक्सिस पर भी और रिजॉल्व करेंगे वाई एक्सिस पर भी, ठीक है। जबकि काइनेटिक एनर्जी जो है ना, this is a scalar quantity, इसको आप रिजॉल्व नहीं कर सकते किसी पर्टिकुलर एक्सिस के अलोंग, ठीक है। चलिए अब जरा गौर करते हैं, तो यहां पहली बात जरा मैं करता हूं अबाउट काइनेटिक एनर्जी, कौन कंजर्व्ड होने वाला है, काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। ये वाला पूरा फंडा समझ में आ गया आप लोग को पक्का। चलो, टक्कर के पहले की वेलोसिटी u1 u2, टक्कर के बाद की वेलोसिटी v1 और v2, ठीक है। एंगल्स की तो बात करूंगा अभी थोड़ी देर में। चलिए, सिंस ये Elastic Collision है तो एक बात तो श्योर है कि काइनेटिक एनर्जी इज कंजर्व्ड, Elastic collision है तो एक बात तो श्योर है कि काइनेटिक Energy कंजर्व्ड है, ठीक है। इसका मतलब इनिशियल काइनेटिक Energy बोले तो हाफ एम वन यू वन का square half m two u two का square is equal to half m one v one का square plus half m two v two का स्क्वायर, ठीक है। ये वाली कहानी पूरी क्लियर हो गई आप लोग को। तो ये तब की बात है जब यहां पर काइनेटिक Energy जो है वो कंजर्व्ड होने वाला है इस वाले डायग्राम के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो पहले डायग्राम बनाओ तरीके से, उसके बाद लिखवाता हूं पूरा का पूरा फंडा, जल्दी बनाओ। चलिए नोट कर लिया होगा आप लोगों ने इस चीज को। अब जरा देखा जाए इसके इक्वेशंस पे कैसे कार्यक्रम चलने वाला है, ठीक है। तो ये रहा नॉर्मल सा काइनेटिक Energy कंजर्व्ड है, ऑब्वियसली होगी नहीं क्या, काइनेटिक Energy कंजर्व तो होती है ना Elastic कोलिजन के अंदर, ठीक है। अब एक काम करो, हाफ हाफ कॉमन निकालो और काट दो उसको, ठीक है। हाफ कॉमन निकाला और काट दिया, तो काटने के बाद जो बचा वो बचा एम वन यू वन का square plus m two u two का square is equal to m one v one का square plus m two v2 का square. This is your first equation. ये क्या है बेटा, ये फर्स्ट इक्वेशन है, किस लिहाज से कि काइनेटिक Energy कंजर्व्ड है उस लिहाज से, ठीक है। अच्छा अब एक और बात है कि momentum is a vector quantity, तो मोमेंटम भी तो कंजर्व्ड होगा ही ना। तो momentum along x axis is conserved, x पर भी कंजर्व्ड होगा, वाई पर भी कंजर्व्ड होगा, भाई कोई मना थोड़ी कर रहा है, एक्स पर भी कंजर्व्ड होगा, वाई पर भी कंजर्व्ड होगा। मैं पहले एक्स पे गेम खेलना चाह रहा हूं, ठीक है। तो मोमेंटम एक्स पर जब कंजर्व्ड होगा, जरा गौर करना, एक्स पर वेलोसिटीज हैं क्या क्या, देखो u1 है और u2 है, बस इतनी सी बात है, u1 है और u2 है, ठीक है। अब जरा गौर करो कैसे होगा ये, देखो m1 मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, mass into velocity, m1 u1 plus क्या हो जाएगा m2 u2, दूसरे वाली बॉडी का मास दूसरे वाली बॉडी की वेलोसिटी इज इक्वल टू पहले वाली बॉडी का मास पहली वाली बॉडी की फाइनल वेलोसिटी प्लस दूसरी वाली बॉडी का मास। अच्छा एक और चीज है, यहां पे काइनेटिक Energy की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पे आप बात कर रहे हैं, यहां पे आप बात कर रहे हैं दरअसल मोमेंटम की, ठीक है। जब एक्स एक्सिस की आप बात करेंगे ना तो मोमेंटम को जरा सा आपको रिजॉल्व करना पड़ेगा, मोमेंटम को जरा आपको रिजॉल्व करना पड़ेगा अलोंग द एक्स एक्सिस, ठीक है। अब एक्स पर इसको कैसे रिजॉल्व किया जाए जरा गौर करो। वेलोसिटी जो v1 है ना उसको जब मैं थीटा पे रिजॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा v1 cos theta. क्या हो जाएगा, v1 cos theta. मैंने सिखा के रखा हुआ है, एंगल पूछो और कॉस चिपकाओ। जरा गौर करो, यहां पर वेलोसिटी जा रही है v1 और ये जो एंगल आपके सामने बन रहा है दिस एंगल इज थीटा, ठीक है। उसके बाद यहां पर वेलोसिटी जा रही है v2 और ये जो एंगल आपके सामने बन रहा है that angle is nothing but phi, ठीक है। अब जब आप इसको रिजॉल्व करना चाहेंगे ना, मैं आपको बस रिजॉल्व करके यहां पे एक बार दिखा देता हूं ताकि आपको सहूलियत रहे, ठीक है। देखो जब हम v1 को रिजॉल्व करेंगे एक्स एक्सिस पे तो ये हो जाएगा v1 cos theta, और ऊपर क्या हो जाएगा v1 sin theta. और जब हम v2 को रिजॉल्व करेंगे x axis पे तो ये आ जाएगा v2 cos phi और नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा v2 sin phi, नीचे आ जाएगा v2 sin phi minus का और v1 sin theta plus का, ठीक है। ये ऐसे आप इसको रिजॉल्व करेंगे वेलोसिटीज को along the x axis and along the y axis, ठीक है। तो x पे क्या आ गया v1 cos theta और v2 cos phi आ चुका है, ठीक है। इसको यूज करना पड़ेगा, जरा गौर करना अच्छे से। चले भाई साहब, तो ये तो x पर तो इनिशियली तो कोई रिजॉल्व नहीं करना पड़ा, क्यों? Because initially अगर आप ध्यान देंगे ना तो initially the bodies were moving on the x axis, तो यहां पे रिजॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी, रिजॉल्व तो करना पड़ेगा फाइनल टक्कर होने के बाद, ठीक है। इनिशियल इक्वल टू करेंगे फाइनल। अब फाइनल में क्या होगा जरा गौर करो अच्छे से। देखो बेटा, पहली वाली बॉडी का मास m1, ठीक है। अब पहली वाली बॉडी की वेलोसिटी x axis पे क्या है फाइनली, तो v1 cos theta, v1 क्या है cos theta, गौर करो v1 cos theta along the x axis। उसके बाद यहां पे क्या आ जाएगा, दूसरी वाली बॉडी का मास क्या था m2, उसका फाइनल वेलोसिटी क्या है on the x axis v2 cos phi, v2 क्या है उसके बाद cos phi है, ठीक है। तो ये आ गई आपके पास तब जब मोमेंटम कंजर्व्ड होगा along which axis, along which axis, along the x axis, ठीक है। इतनी कहानी क्लियर हो गई आप लोग को, ये बन गई आपके पास मोमेंटम कंजर्व्ड है अलोंग the x axis, ठीक है। अब ऐसा ही काम करना पड़ेगा हमको कि momentum is conserved along y axis, तो momentum along y axis is also conserved. जब y axis का मोमेंटम भी कंजर्व्ड होगा तो कहानी कैसे कैरी आउट होगी कि initial momentum on the y axis क्या था भाई साहब, बॉडी जो थी वो आपकी initially along the y axis move कर ही नहीं रही थी, initial motion was being done along the x axis, y पर कोई भी मोशन नहीं था, तो y पर बॉडी के पास इनिशियल कोई वेलोसिटी नहीं होगी, it's as simple as that, ठीक है। तो initial momentum equal to zero, because initially कोई बॉडी y पर मूव नहीं कर रही थी। उसके बाद बचेगा फाइनल मोमेंटम, तो m1 v1 sin theta, यहां चेक करो ऊपर क्या जा रहा है v1 sin theta, but नीचे क्या जा रहा है, नीचे जा रहा है v2 sin phi, तो वो कंपोनेंट आ जाएगा माइनस में, तो m1 v1 sin theta minus करना पड़ेगा m2 v2 sin phi, minus करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा m2 v2 sin phi। ये वाली बात चमकी आपको, तो आप इसको ऐसे कर लीजिए ना, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है।
M one V one sine theta. क्या लिखा है? M two V two sine phi equal to M one V one क्या हो चुका है? Sine theta. ये बन गए आपके पास तीसरी वाली इक्वेशन। ये तब जब हमने कंजर्वेशन पर ध्यान दिया, किस पर ध्यान दिया? कंजर्वेशन पर ध्यान दिया। अब जरा आप गौर करिए, आपके पास वेरिएबल है चार, आपके पास वेरिएबल है चार, क्या क्या है वेरिएबल? देखो v नहीं मालूम हमको, मतलब v1 नहीं मालूम हमको, v2 नहीं मालूम, उसके बाद थीटा नहीं मालूम है, फाई नहीं मालूम है। ये चार चीजें वेरिएबल है ना हमारे पास, ठीक है। अब अगर वेरिएबल चार है तो हमारे पास इक्वेशंस भी कितनी होनी चाहिए? चार। बट यहां पर क्या है, वेरिएबल है चार और इक्वेशन से तीन, बड़ी नाइंसाफी। तो यहां पे क्या करना पड़ेगा आपको, चार में से कोई एक वेरिएबल तो आपको एक्सपेरिमेंटली फाइंड आउट करना पड़ेगा, उसके बाद बचेंगे तीन वेरिएबल्स, तो उसके लिए तीन इक्वेशन सफिशिएंट हो जाएंगी, ठीक है। तो अभी इन तीन इक्वेशंस के दम पे आप ऐसा ऐसा कुछ नहीं निकाल पाओगे, बस ये तीन इक्वेशन से जस्टिफाई कर रही है कि हाँ भाई साहब काइनेटिक Energy कंजर्व थी ये बन गया, मोमेंटम कंजर्व था ऑन the x axis ये बन गया, मोमेंटम कंजर्व था ऑन the Y axis तो ये बन गया। इतनी बात समझ में आ गई आपको पक्का? चलो ठीक है, डन। अब जरा इसके ऊपर एक बहुत ही तगड़ा स्पेशल केस लेना पड़ता है, ठीक है। अब वो स्पेशल केस क्या होता है मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। स्पेशल केस ये मानते हैं कि मान लीजिए कि दो, जिन दो बॉडीज की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, उन दोनों बॉडीज का मास सेम है, पहली बात तो ये। दूसरा क्या मानना पड़ता है कि जो दूसरी वाली बॉडी है that was initially at rest, ठीक है, बस इतनी सी बात है। अब यहां पर जब कोलिजन होगा, elastic collision under two dimension, तो यहां पर कहानी कैसे कैरी आउट होने वाली है इस पर बात करना आपसे बहुत जरूरी है, ठीक है। तो स्पेशल केस की बात चल रही है, जल्दी आ जाओ बेटा। और जो तीन इक्वेशंस निकाल करके रखी हैं वो बहुत जबरदस्त तरह से काम आने वाली है। काइनेटिक Energy कंजर्व था, momentum on the x conserved, momentum on the y conserved, उसके बाद क्या होने वाला है उसे कैरी आउट करेंगे। चलो ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। स्पेशल केस में क्या हो रहा है कि दोनों बॉडीज का मास सेम है, जब m1 equal to M two है तो उसको m बोल देंगे, ठीक है, दोनों बॉडीज का मास सेम है। दूसरी बात क्या है कि दूसरी वाली बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, शून्य के बराबर है, ठीक है। अगर ऐसी बात है तो जो वेलोसिटी होगी इनिशियली वो बस पहली वाली बॉडी के पास होगी, तो जब बस पहली वाली बॉडी के पास वेलोसिटी है तो उसको सिर्फ u बोल दो ना, क्या बोल दो, सिर्फ u बोल दो। तो स्पेशल केस है इन कंडीशंस पर बेस्ड, ठीक है। स्पेशल केस में ये होने वाली है आपकी इंपोज्ड कंडीशंस, स्पेशल केस में ये होने वाली है आपकी इंपोज्ड कंडीशंस, जिन कंडीशंस पर हमको आगे कैरी आउट करना है, ठीक है। अब जरा गौर करना, कुछ नहीं है बेटा, इन कंडीशंस के खातिर अगर फर्स्ट इक्वेशन पे ध्यान दिया जाए तो क्या-क्या चेंज होने वाला है, जरा ध्यान देना। इनटू फर्स्ट इक्वेशन, इसको लिख देता हूं मैं कि मैं इन, अ, स्पेशल कंडीशंस को पुट कर रहा हूं इनटू फर्स्ट इक्वेशन। जब पुट करूंगा तो क्या मिलने वाला है, जरा गौर करो। देखो भाई साहब, फर्स्ट इक्वेशन तुम्हारे पास क्या मौजूद है, ये रही m1 u1 का स्क्वायर, m2 u2 का square is equal to m1 v1 का स्क्वायर प्लस m2 v2 का स्क्वायर। तो भाई हाफ कॉमन आ गया था ना, कट गया वो, तो हाफ कॉमन आया, कट गया। अब उसके बाद जो बचा वो मैं एक बार जरा यहां पे लिख देता हूं।
M one U one का स्क्वायर m2 u2 का square is equal to m one v one का square plus m two v two का square. It's as simple as that, ठीक है। यहां तक कोई परेशानी है? पक्का? चले अब जरा गौर करते हैं। दोनों का मास बराबर था, दोनों का मास बराबर था। और एक और चीज है, u2 की वैल्यू क्या हो गई है? जीरो। तो भैया ये u2 zero हो गया, तो भैया इसको पहली फुर्सत में शून्य के बराबर कर दो, u2 zero था, ठीक है, कंडीशन के अकॉर्डिंग। उसके बाद दोनों का मास बराबर ही है। अच्छा u1 को तो अब u लिखना है, तो ये क्या हो जाएगा पता है, m u का स्क्वायर इज इक्वल टू, अब ये v1 क्या हो गया है, अभी हमको v1 के बारे में कुछ ऐसा कंडीशन वाइज गिवन नहीं है, ठीक है। तो m v1 का स्क्वायर प्लस m क्या हो जाएगा v2 का स्क्वायर, ठीक है। एक बार जरा इसको तरीके से नोट करो, फिर इसमें आगे बढ़ते हैं। चलें ठीक है, फिर ओके डन, है ना। अब जरा देखना, कुछ नहीं बचा इसके अंदर, m तो कॉमन निकल आएगा, तो यहाँ पे क्या बचने वाला है, ये बचने वाला है u का स्क्वायर इक्वल टू m निकला कॉमन कट गया, तो ये बचेगा v1 का स्क्वायर प्लस ये बचेगा v2 का square. It's as simple as that, ठीक है। तो भाई साहब तीन इक्वेशन वहां बन गई थी, ये आ रही है अपने पास चौथी इक्वेशन। सर तीन इक्वेशन कहाँ बन गई थी? <laughs> तो तीन इक्वेशन बन चुकी थी यहाँ पे, इसको भूल मत जाना मेरे भाई। काइनेटिक एनर्जी कंजर्व था, मोमेंटम एक्स पे कंजर्व, मोमेंटम वाई पे कंजर्व, ठीक है। अब उसके बाद जाकर के ये बन रही है हमारे पास चौथी वाली इक्वेशन, ठीक है। उन्हीं पर हमने कंडीशंस को इंपोज कर दिया ना। कंडीशंस कौन सी सर, यहाँ लिखा है बहुत तरीके से, बहुत स्टेप वाइज लिख रहा हूं, तुम भी गलती मत करना, ठीक है। ये आ गई हमारे पास फोर्थ वाली इक्वेशन। अब एक काम कर लेते हैं, अब इन्हीं कंडीशंस को हम जरा पुट कर देते हैं इनटू सेकेंड इक्वेशन। फर्स्ट पे तो पुट कर चुके हैं ना, अब इन्हीं कंडीशंस को पुट किया जाएगा इनटू इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। जब इक्वेशन नंबर टू पे पुट करेंगे तो क्या हाल होगा इक्वेशन टू का, आपको जरा यहां नजरें डालनी पड़ेंगी। देखो बेटा m1 u1 जो कुछ लिखा है ना, एक बार उसको लिख देता हूं मैं, ताकि वो तरीके से वहीं पे कैरी आउट हो जाए। m1 u1 plus m2 u2 initial momentum along the x axis equal to m1 v1 cos theta m2 v2 cos phi along the x axis final momentum, ठीक है। तो क्या हो जाएगा जरा गौर करना, ये तो काइनेटिक एनर्जी वाला काम हो गया। m1 u1 m2 u2 equal to क्या हो गया था, m1 v1 cos theta, ठीक है, प्लस क्या हो गया था m2 v2 cos phi, ठीक है। तो m1 v1 cos theta और यहाँ पे क्या आ गया m2 v2 cos phi। अब सारे कंडीशंस को इंपोज कर दो। पहली फुर्सत में u2 क्या हो गया, जीरो। ओहो दुख तो हुआ लेकिन क्या करें, तो u2 क्या हो चुका है, जीरो हो चुका है। उसके बाद क्या हो गया था, m1 u1 था और u1 को तो u लिखने वाले हैं, तो ये आ जाएगा m इंटू you, ठीक है। बाकी m1 m2 दोनों की वैल्यू बराबर होती है, ऐसा कंडीशन इंपोज्ड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या होने वाला है बेटा, v1 के बारे में कोई कहानी नहीं है, v2 के बारे में कोई कहानी नहीं है, बस m के बारे में कहानी है। तो m v cos theta I mean to say m v one, ठीक है, बिकॉज वेलोसिटी पहले वाली की तो we one के बराबर है ना, तो m v one cos theta हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा m v two cos phi, ठीक है, जिसके करस्पॉन्डिंग m यहां से कॉमन निकाल लो, तो यहाँ पे अच्छा m कॉमन निकला कट गया, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बचेगा बस u, m तो कट गया, अब यहाँ पे क्या बचेगा v one cos theta plus यहाँ पे क्या बचेगा v two cos phi. ये आ गई इक्वेशन नंबर पांचवी, ये आ गई है इक्वेशन नंबर 5, ठीक है। अब ऐसा ही काम कर दो इक्वेशन नंबर 3 में पुट करके, ठीक है, जल्दी करेंगे जल्दी करेंगे जल्दी करेंगे। इनटू इक्वेशन 3 अगर हम चीजों को पुट कर देंगे तो हमारे पास कहानी कैसे कैरी आउट होने वाली है, पहले देख लो क्या चीज गिवन थी। एक्स एक्सिस तो हो चुका, अब करेंगे मोमेंटम वाई पे कंजर्व, तो 0 इक्वल टू ये गिवन है m one v one sine theta minus हो जाएगा हमारे पास m two v two sine phi के बराबर, ठीक है। अब जरा इसे कैरी आउट कर दे, जल्दी करना। चले भाई लोग पक्का। अब जरा देखो भाई साहब क्या करना पड़ेगा इसके अंदर, जो कंडीशंस थी उसको इंपोज तो कर दें। कंडीशन इंपोज करने से क्या होने वाला है, एम एम दोनों बराबर कट गए, तो v2 sin phi is equal to क्या बचने वाला है v1 sin theta. हालांकि मैं इक्वेशंस को ना आपके लिए एक बार तरीके से वहां पर लिख भी दूंगा, m2 v2 sin phi। चले आ जाओ भाई, आ जाओ, जल्दी आ जाओ। m2 v2 sin phi is equal to m one v one sine theta, ठीक है। अब क्या होगा, m तो कॉमन निकल गया, ठीक है, कट गया वो तो, तो यहां से आ जाएगा, जहां देखिए v two sine phi, इसको भर दीजिएगा क्या, अच्छा v two sine phi किसके बराबर हो गया, v one sine theta के बराबर। सर ये जो आपके पास इक्वेशन आ रही है ये इक्वेशन नंबर 6 है, लंबा डेरिवेशन है, लपक है, ठीक है भाई साहब। ऐसे डेरिवेशन करने से पता फायदा क्या होता है, दिमाग खुल जाता है, ठीक है, खुलना मतलब वैसा सही से खुल जाता है, ठीक है, चीजें आप अच्छे से एक्सपैंड करके समझ पाओगे, ठीक है। अब जरा गौर करना, ये वाली बात समझ में आ गई है पक्का। चलो अब ये first equation, second equation, third equation, इन दोनों में भी खेल होने वाला है। क्या खेल होने वाला है देखो बेटा, uh, u का square is equal to v one का स्क्वायर प्लस we to का स्क्वायर, और u दरअसल ये गिवन है, तो जो गिवन है वो वहां भर देंगे, ठीक है। तो अब यहां पे from fourth and fifth equation, ठीक है, from fourth and fifth equation we have, अब जरा गौर करिए, from fourth and fifth equation we have, एक बात तो हमको समझ में आ गई थी कि यहां पे जो u का स्क्वायर है, यहां पर जो u का स्क्वायर है वो v1 का स्क्वायर प्लस v2 के स्क्वायर के बराबर है। चलें तो v1 का स्क्वायर ओहो चलो v1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो गया, u का स्क्वायर, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, v1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर, इसको बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। अब आपको बस यहां ध्यान देना है u के स्क्वायर के ऊपर, ठीक है। अब ये u क्या है, तो u आपके पास होगा, u आपके पास होगा v1 cos theta plus v2 cos phi, v1 cos theta plus v2 cos phi, और ऑब्वियसली इसका आप करने वाले हैं स्क्वायर, क्या करने वाले हैं, स्क्वायर, ठीक है। अब जरा ध्यान देते हुए चलना अच्छे से, इसको मिस मत करना। V1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर, ठीक है, v1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, अब ये a प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो a square plus b square plus two a b, ठीक है, तो plus two a b multiply करेंगे तो v1 v2 cos theta cos phi, cos theta cos phi, ठीक है। तो क्या आ गया हमारे पास, a square plus b square plus two a b, ठीक है, तो two a two into b कर दिया, ठीक है, इतनी बात तो क्लियर है। अब एक काम करो, इसको उचकाओ पीछे की तरफ, तो ये क्या हो जाएगा, v1 का स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा, v1 का square cos square theta plus क्या हो जाएगा, v2 का स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा, माइनस v2 का स्क्वायर कॉस स्क्वायर फाई, और यहाँ राइट में cos square phi equal to यहाँ पे राइट में क्या बचेगा, यहाँ राइट में बचने वाला है बस two v one v two cos theta cos phi, ठीक है। It's as simple as that till now, ठीक है। अब एक काम करो, यहाँ पे क्या हो रहा है, v1 का स्क्वायर कॉमन निकाल लो। जैसे आप यहाँ पे v1 का स्क्वायर कॉमन निकाल लेंगे तो बचेगा one minus cos square theta, और जैसे आप यहाँ पे v2 का स्क्वायर कॉमन निकाल लेंगे तो बचेगा one minus cos square phi, और राइट में क्या बच रहा है, twice of v1 v2, यहाँ पे v2 छूट गया, v1 v2 cos theta cos phi, और यहां पे भी two v one v two cos theta cos phi. बहुत बारीक चीज है बेटा, ध्यान देना पड़ेगा अच्छे से। ये one minus cos square theta क्या होता है, ये तो होता है साइन स्क्वायर थीटा, और one minus cos square phi क्या हो जाएगा, ये तो हो जाएगा साइन स्क्वायर फाई। बस इनको पुट कर दो, तो v1 का स्क्वायर फिर one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस क्या हो जाएगा v2 का स्क्वायर, उसके बाद one minus cos square phi क्या होता है, sine square phi is equal to twice of v1 v2 cos theta cos का फाई चल रहा है, ठीक है। यहां तक कोई तकलीफ हो रही क्या आप लोग को? पक्का डन। यहां तक की पूरी कहानी समझ में आ रही है क्या? पक्का। अब जरा गौर करना क्या करेंगे, यहां से अगर आप पहली वाली इक्वेशन पे जरा गौर करें तो v2 sin phi यहां पे लिखा हुआ है v2 sin phi is equal to v1 sin theta, ठीक है। यहां से कुछ वैल्यूज उठा करके जरा वहां पुट करिए उस वाली इक्वेशन में, फिर जरा कैरी आउट करिए आपके सामने क्या बन के आ रहा है, बिकॉज डेरिवेशन काफी लंबा है, जितना मैं एंगेज हूं उतना आपको भी होना पड़ेगा, ठीक है। जरा निकालो यहां से वैल्यू और जरा पुट करो, बताओ क्या आता है।
चलिए भाई लोग, तो मैंने ये कहा था यहाँ से वैल्यू उठाओ और उसको पुट कर दो उस वाली इक्वेशन के अंदर, ठीक है। कौन सी वैल्यू, एक काम करो साइन फाई मुझे गायब करना है, ठीक है। तो जब मैं ऐसे साइन फाई निकालूंगा, मतलब जब मैं we to sine phi निकालूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, we one sine theta. अब निकालो बस साइन फाई, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, V one by V two sine theta, ठीक है। अल्टीमेटली यहाँ पे अगर आप इस इक्वेशन को चेक करें, अगली वाली इक्वेशन को, तो यहां पर we to sine phi दिख तो रहा है पूरा, ठीक है। तो एक काम करो, we one का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, इसको बिल्कुल मत टच करो, ठीक है। We to sine phi, ये दरअसल क्या हो जाएगा, we to sine phi का होल स्क्वायर, ठीक है। और we to sine phi किसके बराबर है, we to sine phi है we one sine theta के बराबर। तो ये क्या हो जाएगा पता है, ये हो जाएगा we one sine theta का स्क्वायर, तो we one का square sine square theta is equal to, यहां से क्या होने वाला है, twice of V one V two cos theta cos phi. सही बात है, पूरी डन है पूरी चीज, ठीक है। अब जरा गौर करना यहाँ पे क्या होने वाला है, we one का square sine square theta plus V one का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, मतलब ट्वाइस ऑफ we one का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, ये क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ we one का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, और यहाँ पे क्या बचने वाला है, यहाँ बच रहा है twice of V one V two cos theta cos phi. पक्की बात है, यहां तक की बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब एक काम करना, कुछ कट रहा है क्या यहां से? हाँ भाई कट तो रहा है, दिख तो रहा है, दिख तो रहा है। ये we one से रेड से काटेंगे इसको, ठीक है। ये वाले we one से एक we one तो जो है वो गायब होने वाला है, ठीक है। अब जो बचेगा आपको वो लिख लिया जाए, जरा ध्यान दीजिएगा अच्छे से। यहां पे क्या आ रहा है, twice of cos theta cos phi, twice of cos theta cos phi और we to भी है, ठीक है। Twice of, twice of V two cos theta cos phi, twice of V two cos theta cos phi, ठीक है, ये आ गया। और यहां पे इधर क्या बच रहा है, twice of V one sine square theta, ठीक है, सही जा रहे हैं अपन लोग। तो twice of V two cos theta cos phi लिख दिया, और यहाँ पे क्या बचेगा, twice of V one sine square theta. अब बस यहां से निकाल दो कॉस थीटा, क्या निकाल दो यहां से, कॉस थीटा। तो कॉस थीटा कितना आ जाएगा, twice of V one sine square theta upon नीचे क्या आएगा कॉस थीटा, तो two V two cos phi, two V two cos phi, जिसका मतलब ये हुआ टू से टू तो यहाँ पे निपट ही गया। उसके बाद V one by V two को अलग से लिखो, V one by V two को अलग कर लो, और यहां पे क्या बचेगा, sine square theta by cos phi, ठीक है। यह आ गया आपके पास कॉस थीटा, क्या आ गया अपने पास कॉस थीटा, क्या आ चुका है ये V one by V two sine square theta upon cos phi आ चुका है। एक बार जरा यहां तक नोट करो, फिर इसमें आगे बढ़ते हैं।
चले भाई लोग डन। चलो अब जरा इसमें ना हल्का सा बस एंडिंग पे पहुंच ही चुके हैं, ठीक है। देखो अल्टीमेटली होता क्या है ना, अगर दो मासेस हैं m1 और m2, अगर दोनों का मास बराबर कर दिया जाए, मतलब m1 equal to m2 कर दिया जाए, और दूसरी वाली बॉडी अगर इनिशियली रेस्ट पे होती है, तब जाकर के अगर कोलिजन होता है Elastic collision अंडर टू डायमेंशन, तो वहां पे तरीके से होता यह है कि कोलिजन के बाद जब दोनों बॉडीज निकलती है ना, तो वो दोनों बॉडीज एक दूसरे के परपेंडिकुलर निकल जाती है। कैसे निकल जाती है? परपेंडिकुलर। और उसी बात को हम यहां पे दरअसल प्रूव करने वाले हैं। दैट्स वाई डेरिवेशन लंबा खिंच जाता है, बट बहुत ही डीप डाउन डेरिवेशन था ये, ठीक है। अब जरा गौर करो, यहां तक की बात क्लियर हो गई है। अब मेरी बात ध्यान देना, हट के थोड़ा सा, ठीक है। क्या निकाल दो, बस साथ साथ चलो, एक बार निकाल दो कॉस थीटा प्लस फाइव। आप जानते हैं कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, cos A into cos B minus sine A into sine B. तो जब कॉस थीटा प्लस फाइव निकालेंगे तो cos A into cos B minus sine A into sine B. तो cos A cos B minus sine A sine B, it's as simple as that, ठीक है। अभी हमने थोड़ी देर पहले ना, देखो भाई मेरे को बस दो चीजें करनी है यहां से, ठीक है। पहला काम समझना, कॉस थीटा मैं निकाल चुका हूं, कॉस थीटा मैं निकाल चुका हूं, उसको मैं पुट कर दूंगा। उसके बाद यहां निकाल दूंगा साइन फाई, क्या निकाल दूंगा, साइन फाई, ठीक है। अब जरा गौर करो, cos theta plus phi is equal to, यहां पे कॉस थीटा <clears throat> की जो इक्वेशन है वो आ रही है यहां से, क्या आ रही है, v1 by v2 sine square theta upon cos phi. क्या आया, v1 by v2 sine square theta upon cos phi. Put कर दें इसको, v1 by v2 sine square theta upon नीचे आ रहा है कॉस फाई, बगल में पहले से क्या मौजूद है, कॉस फाई बगल में पहले से मौजूद है, माइनस, अब जरा मेरी बातों पे ध्यान दीजिएगा अच्छे से, ठीक है। यहां हमने पुट करा कॉस थीटा को, वहां हम पुट करेंगे साइन फाई को, ठीक है। अब वो कैसे पुट करेंगे जरा आपको ध्यान देना पड़ेगा। साइन थीटा को एकदम छोड़ दो, टच मत करो, ठीक है। अब यहां से उठाना पड़ेगा साइन फाई, क्या उठाना पड़ेगा, साइन फाई। साइन फाई कहां से पिक करने वाले हैं हम, साइन फाई हम पिक करने वाले हैं यहां से। अब जरा गौर करना, अगर आपको निकालना है साइन फाई, <clears throat> साइन फाई क्या हो जाएगा, v1 by v2 sine theta. Sine phi क्या हो जाएगा, v1 by v2 into sine theta, v1 by v2 into sine theta. Put करें, v1 by v2 into आ जाएगा आपके पास में sine theta. It's as simple as that. अब जरा गौर करिए, यहां से therefore cos theta plus phi की जो वैल्यू है वो यहां से क्या आ रही है भाई साहब, कटने के बाद क्या बचेगा, v1 by v2, उसके बाद cos phi cos phi cut गया तो बचा बस साइन स्क्वायर थीटा, उसके बाद माइनस, देखना बेटा v1 by v2 और उसके बाद क्या बचेगा, साइन स्क्वायर थीटा। भाई साहब जब ये पूरा कैंसिल हो गया तो कॉस थीटा प्लस फाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो, ठीक है। और बेटा कॉस ऑफ एंगल जीरो कब होता है, 90 डिग्री पे, देयरफॉर थीटा प्लस फाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 90 डिग्री आ जाएगी। It's as simple as that. इसी बात को तो प्रूव करना था, आया। इसका मतलब अगर कभी Elastic Collision होता है, ध्यान दीजिएगा, अगर कभी Elastic Collision होता है, बहुत लंबे लंबे बन गए इक्वेशंस, यहां जरा गौर करो। तो यहां पे क्या हो गया, अगर Elastic Collision हो रहा है टू डायमेंशन के अंदर, दोनों बॉडी का मास सेम है, अगर दूसरी वाली बॉडी इनिशियली रेस्ट पे थी, तब जब वो कोलिजन के बाद बॉडीज निकलती है ना, तो उनका जो एंगल है थीटा प्लस फाई, दोनों का सेपरेशन एंगल वो परपेंडिकुलर पे निकलती है, तो theta plus phi has to be, has to be 90 degrees, जो कि आपको यहां पर देखने को भी मिल रहा है, ठीक है। ये हमारा प्रूफ हो गया, it's as simple as that, ठीक है। तो आपने पहले वाले का तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, ले लिया होगा पक्का, 3 2 1 रेडी गो डन। उसके बाद इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। समय कम है तो स्क्रीनशॉट लो, अदरवाइज तो नोट करते हुए चलो, तब जबरदस्त मजा आता है, ठीक है। चले हो गया पक्का, जल्दी करिए इसको, फिर इसमें अपन आगे बढ़ने वाले हैं, जल्दी चले, ठीक है फिर ओके डन, खत्म हो गया वाला काम, ये वाला काम तो ठीक है। अब जरा इसे निपटाया जाए और जरा बढ़ा जाए अगले वाले कंटेंट के ऊपर, बस खत्म पे ये लास्ट, ठीक है। ये क्या है तुम्हारे पास, inelastic collision in two dimensions, ठीक है। दो डायमेंशन में ही कोलिजन हो रहा है लेकिन Inelastic Collision हो रहा है, ठीक है। अगर आपने लिख के रखा है पूरा का पूरा Elastic Collision का, तो आप समझ सकते हैं कि हाँ बस यहाँ पे एक ही काम होने वाला है कि काइनेटिक Energy कंजर्व्ड नहीं होने वाली है, जबकि मोमेंटम तो कंजर्व्ड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात है कि momentum is conserved along x axis। अगर मोमेंटम एक्स एक्सिस पे कंजर्व्ड है तो आपके सामने इक्वेशंस कैसे आने वाली हैं, initial momentum m1 u1 plus m2 u2 is equal to क्या होता है, फाइनल मोमेंटम, ठीक है। तो फाइनल क्या हो गया था, m1 v1 cos theta plus, <clears throat> याद होगा आपको Elastic वाले का, प्लस क्या आ गया था, m2 v2 cos phi। यह आ गया हमारे पास first equation, inelastic collision की बात कर रहे हैं अंडर टू डायमेंशंस, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ था कि मोमेंटम एक्स पे कंजर्व्ड है तो वाई पर भी कंजर्व्ड होगा, तो momentum is conserved along y axis, momentum is conserved along y axis. अगर वाई पर कंजर्व्ड है तो समझने वाली बात यह है कि इनिशियली तो वाई पर कोई मोमेंटम था ही नहीं, is equal to finally momentum बचेगा वाई एक्सिस पर। अब फाइनली कितना होगा मोमेंटम, जरा ध्यान देना, कॉस वाला कंपोनेंट ऊपर चला गया था तो ये क्या हो जाएगा, m1 v1 cos phi <coughs> cos theta basically, ठीक है, बिकॉज वहां पे थीटा था और माइनस नीचे आ गया था m2 v2 sin phi। जब इसको हम खेलेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, ये m2 v2 sin phi is equal to यहां पे आ जाएगा m1 v1 cos theta, और ये बन गई हमारे पास दूसरी इक्वेशन। बेटा आप जरा समझना, अगर दो इक्वेशंस अवेलेबल हैं तो दो ही वेरिएबल्स की वैल्यू निकाली जा सकती है, ठीक है। तो अगर हमको, अगर अब मेरी बात सुनते हुए चलना अच्छे से, इफ वी ऑलरेडी नो, अगर हमको पहले से ही कुछ चीजों की वैल्यूज पता है, if we already know the values of किन किन की, if we already know the values of किस किस की वैल्यू, देखो मेरी बात सुनो, मान लो अगर तुमको m1 की वैल्यू पहले से पता है, m2 की वैल्यू पहले से पता है, उसके बाद इनिशियल वेलोसिटी पहली वाली बॉडी की पहले से पता है, इनिशियल वेलोसिटी दूसरी वाली बॉडी की पहले से पता है, थीटा और फाई की वैल्यू अगर पहले से पता है, तो अगर तुमको इन छह चीजों की वैल्यू पहले से पता है, देन भाई साहब दो ही इक्वेशन है, दो ही वेरिएबल्स निकल सकते हैं, then we can easily evaluate. अब तो काम इजी, अगर छह पता होगा तो दो इक्वेशन से दो वेरिएबल तो निकाल देंगे ना भाई। Then we can easily evaluate, then we can easily evaluate values of, अच्छा भाई साहब छह वैल्यूज लेकर के आप कौन सी दो वैल्यूज निकालने वाले हैं, आप निकालने वाले हैं टक्कर के बाद की फाइनल वेलोसिटी पहली वाली बॉडी की और टक्कर के बाद की फाइनल वेलोसिटी दूसरी वाली बॉडी की, ठीक है। Evaluate values of final velocity of पहली वाली body and final velocity of दूसरी वाली बॉडी। क्या आपको ये वाला पूरा फंडा समझ में आ गया? ये आ गया आपके पास inelastic collision under two dimensions, ठीक है। तो यहाँ पे कहानी में इनफैक्ट कहानी यहाँ पे आसान हो जाती है, क्यों? Elastic कोलिजन में काइनेटिक Energy कंजर्व थी, मोमेंटम कंजर्व्ड और एक्स पर भी वाई पर भी, तो वहां बन गई तीन इक्वेशन। यहां पर काइनेटिक Energy कंजर्व नहीं है ना, इसलिए हम इक्वेशन लिख नहीं पाते उसके लिए, तो बस ये दो चीजें बनती हैं। और अगर आपको इन छह चीजों की वैल्यूज पता होगी तो आप वी वन और वी टू की वैल्यू आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। It's as simple as that. भाई साहब कॉपी किताब लेके बैठे हो तो नोट करो जल्दी, ठीक है। अगर समय कम है तो स्क्रीनशॉट ले लो। Three two one ready go done, हो गया पक्का क्लियर? चले भैया, तो आपका ये पूरा कंटेंट जो था कोलिजन का वो तरीके से जो है वो समाप्त हो चुका है, ठीक है। अब जैसे कि आप लोग जानते हैं आपका काम क्या बनता है कि तरीके से हर चीज को अच्छे से रिवाइज कर लेना और सारे के सारे फॉर्मूले की शीट बना लेना, ठीक है। अब आपसे मिलते हैं अगले वाले लेक्चर के अंदर। Okay, thank you so much.